सो नमस्कार दोस्तों, technicalfootage में आपका फिर से बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज के वीडियो में मैं आपको जो बताने वाला हूँ बिल्कुल हैरान करने वाला ट्रिक है। जी हाँ दोस्तों, आज मैं आपको ek number से दो व्हाट्सएप चला के दिखाऊंगा। आप एक ही नंबर से दो व्हाट्सएप चला सकते हैं और इसके लिए आपको कोई भी अदर एप्लीकेशन यूज करने की ज़रूरत नहीं है और ये बिल्कुल सिक्योर है। और देखिए इस फ़ोन में मेरा कोई भी व्हाट्सएप एप्लीकेशन है ही नहीं, आप गौर से देख लीजिए, इसमें कोई भी व्हाट्सएप एप्लीकेशन नहीं है दोस्तों। और इसमें मैं व्हाट्सएप ओपन करके आपको दिखाऊंगा और इसमें जो चीज़ दिख रहा है वही चीज़ इसमें भी करके दिखाऊंगा और बिल्कुल लाइव दिखाऊंगा और ये बिल्कुल जेन्युइन तरीका है। तो चलिए सबसे पहले मैं अपने व्हाट्सएप को यहाँ से ओपन कर लेता हूँ और ओपन करने के बाद हमको इसे दूसरे व्हाट्सएप में कनेक्ट, दूसरे मोबाइल में चलाना है। तो चलिए दोस्तों, इसके लिए हमें इस मोबाइल का क्रोम ब्राउज़र को ओपन कर लेते हैं। इसके लिए दोस्तों ऐप भी बहुत है, इसके लिए बहुत सारा ऐप है, आप चाहो तो ऐप भी यूज कर सकते हो। व्हाट्सएप वेब के नाम से आता है ऐप, व्हाट्सएप वेब के नाम से, तो आप उसे इंस्टॉल कर सकते हो, लेकिन वो बिल्कुल कभी-कभी वो फेक हो जाता है और वो कभी-कभी काम नहीं भी करता है। तो मैं बिल्कुल आपको लाइव दिखाऊंगा और ये जो साइट बता रहा हूँ ये व्हाट्सएप का साइट है। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पे व्हाट्सएप वेब लिखा हुआ है, आपको क्लियरिटी से दिख रहा होगा। तो मैं इसे यहाँ से सर्च कर लेता हूँ और सर्च करने के बाद देखिए यहाँ पे आ गया व्हाट्सएप वेब। तो मैं इसे यहाँ से क्लिक कर लेता हूँ और क्लिक करने के बाद ऐसा ऑप्शन आएगा। लेकिन दोस्तों सबसे पहले आपको एक बात बता देते हैं, आज के वीडियो में मैं जो आपको बताऊंगा, अगर आपका व्हाट्सएप किसी ने हैक कर लिया है तो ये भी बताऊंगा कि आप कैसे पता कर पाएंगे कि आपका व्हाट्सएप किसी ने हैक किया है या नहीं किया है, और अगर किसी ने हैक कर लिया है तो आपका व्हाट्सएप कैसा दिखेगा हैक करने के बाद, क्या पहचान है। तो चलिए इसे मैं सबसे पहले यहाँ पे जो एरो का निशान बना हुआ है मैं इसे यहाँ से क्लिक करता हूँ, ये रेड वाला क्लिक कर लिया। और क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे देखिए डेस्कटॉप मोड है, तो मैं इसे यहाँ से चेक कर देता हूँ। चेक करने के बाद ऐसा कुछ इंटरफेस आएगा और यहाँ पे एक क्यूआर कोड ओपन हो गया। तो इस क्यूआर कोड को हमें इस मोबाइल में स्कैन करना है, क्योंकि इसका व्हाट्सएप जो है इस मोबाइल में चलाना है। क्योंकि दोस्तों अगर हम किसी का नंबर अगर इसमें व्हाट्सएप इंस्टॉल करेंगे और फिर ये वाला नंबर अगर इसमें डालेंगे तो इस मोबाइल से व्हाट्सएप रिमूव हो जाएगा और इसमें चालू हो जाएगा। लेकिन इसमें क्या है, दोनों में व्हाट्सएप चलेगा और जब तक आप चाहेंगे तब तक चलेगा। तो चलिए इसके लिए यहाँ से थ्री डॉट पे क्लिक करेंगे। थ्री डॉट पे क्लिक करने के बाद देखिए यहाँ पे एक ऑप्शन है लिंक डिवाइस का। तो यहाँ पे जो पहले ऑप्शन आता था, यहाँ पे व्हाट्सएप वेब करके ऑप्शन आता था, लेकिन अभी ये चेंज हो गया लेटेस्ट वर्जन में, ये लिंक डिवाइस का ऑप्शन आता है। तो चलिए मैं इसे यहाँ से क्लिक कर देता हूँ। क्लिक करने के बाद देखिए यहाँ पे आप एक साथ चार डिवाइस में व्हाट्सएप को चला सकते हो। यहाँ पे क्लियर लिखा हुआ है use up to four devices without keeping your phone online. आप चार वाट चार डिवाइस में इसे यूज कर सकते हो। तो चलिए मैं फ़िलहाल मेरे पास दो मोबाइल है और मैं दोनों में चला के दिखाता हूँ आपको। तो इसके लिए यहाँ पे लिंक डिवाइस पे हमें क्लिक करना है।
क्लिक करने के बाद हमें यहाँ से इसे स्कैन कर लेना है। तो चलिए मैं इसे यहाँ से ओके करता हूँ और ओके करने के बाद ये स्कैन कर लेगा। तो चलिए दोस्तों ये स्कैन कर लिया है और अब आपको दिखाते हैं। देखिए लाइव आपके सामने दिख रहा है। इसे यहाँ से जैसे अब बैक कर लेंगे हम, अब ये इस व्हाट्सएप में जो चीज़ दिख रहा है वही चीज़ इस व्हाट्सएप में भी दिख रहा है। आप गौर से देख लीजिए। और मैं जिस जैसे इस व्हाट्सएप को अगर मैं ओपन करूँगा यहाँ से, तो यहाँ पे अगर कुछ भेजेंगे तो इसमें भी आ जाएगा। तो चलिए मैं एक बार आपको ओपन करके दिखाता हूँ। इस व्हाट्सएप को मैं इससे भेजता हूँ किसी को। तो देखिए मैंने हाई भेजा, तो देखते हैं इस व्हाट्सएप पे क्या फ़र्क पड़ता है। इसका डीपी आप देख सकते हैं वही है। तो इसे मैंने सेंड कर दिया। तो देखिए इसमें भी हाई चला गया, ये सबसे ऊपर में चला गया है, आप देख सकते हैं। अब चलिए मैं दूसरे व्हाट्सएप से इस मोबाइल में मैसेज भेज के दिखाता हूँ और देखता हूँ इसमें आता है या नहीं आता है। तो चलिए मैं अपना दूसरा व्हाट्सएप से इस वाले नंबर पे मैसेज भेजता हूँ। तो आप अभी देख लीजिए इसमें क्या है और इसी में मैसेज आएगा अभी दूसरे व्हाट्सएप से। मैंने दूसरे व्हाट्सएप फटाफट ओपन कर लेता हूँ और ओपन करने के बाद इसमें देखिए हाई आया है और ये दूसरा व्हाट्सएप है और इससे मैं फिर हेलो लिख के भेजता हूँ और मेरा वो उस व्हाट्सएप पे आएगा जिससे मैंने कनेक्ट किया हुआ है। तो चलिए दोस्तों देखिए इसमें हेलो का मैसेज आ गया है और देखिए हेलो का मैसेज इसमें भी आया हुआ है। देखिए इसे ओपन करता हूँ तो देखिए हेलो का मैसेज इसमें भी आ गया है। सो दोस्तों आप इस तरह से एक मोबाइल में दो व्हाट्सएप चला सकते हैं और इसे आप जब तक चाहेंगे तब तक यूज कर सकते हैं और ये कभी भी हटेगा नहीं। तो चलिए फ़िलहाल अब मैं इसे यहाँ से एक बार बैक कर लेता हूँ और बैक करने के बाद इस तरह से आप देख सकते हैं पूरा व्हाट्सएप जो जैसे आप ये सेम मोबाइल है जैसे आप इसमें चला रहे हैं वैसे आप इसमें भी चला सकते हैं। तो मैंने आपको एक बात बताया था कि मैं आपको दिखाऊंगा कि आपका व्हाट्सएप किसी ने हैक किया है तो कैसे पता चलेगा। तो दोस्तों यही है हैक। ये जो दोस्तों है केवल मैंने आपको इन्फॉर्मेशन के लिए बताया। आप अगर इसके अगर इसके साथ अगर ऐसे तरीके से किसी के साथ गद्दारी करते हैं या किसी का व्हाट्सएप जानबूझ के हैक करते हैं तो आपके ऊपर कानूनी कार्रवाई की जा सकती है। सो दोस्तों चलिए अब मैं आपको बताते हैं कि जो मेरा व्हाट्सएप इस मोबाइल ने मेरा व्हाट्सएप को हैक किया है तो इसमें हमको कैसे पता चलेगा। तो इसके लिए मैं इसे यहाँ से बैक कर लेता हूँ और बैक करने के बाद यहाँ से थ्री डॉट पे क्लिक करते हैं और थ्री डॉट पे क्लिक करने के बाद यहाँ लिंक डिवाइस पे जाता हूँ। तो देखिए दोस्तों यहाँ पे दिखा रहा है कि मेरा व्हाट्सएप जो है इसने हैक किया हुआ है और अभी एक्टिव है।
तो इस तरह से आप अपने व्हाट्सएप में जा कर के देख सकते हैं कि आपका व्हाट्सएप किसने हैक किया। अगर किसी ने हैक किया होगा तो ये व्हाट्सएप यहाँ पे शो करेगा। तो देखिए मैं इसे यहाँ से ओपन करता हूँ। तो ओपन करने के बाद अगर आप चाहते हैं कि ये मेरा व्हाट्सएप किसी ने हैक किया है तो आप उसे लॉग आउट, तो मैं जैसे ही यहाँ से इसे लॉग आउट करूँगा इस मोबाइल से व्हाट्सएप रप्पू चक्कू गो भाग जाएगा। तो चलिए मैं आपको दिखा देता हूँ। अगर क्लोज करेंगे तो ये एक्टिव रहेगा और यहाँ से अगर मैं इसे लॉग आउट कर दिया तो दे, देखिए दोस्तों इससे भी चला गया। ये व्हाट्सएप नहीं चला सकता। जिसने भी ये जो हैक किया था ये व्हाट्सएप से मैंने अपना लिंक डिवाइस को लॉग आउट कर दिया। सो दोस्तों मैंने आपको सब कुछ लाइव करके दिखाया है और इसमें कोई भी गलती नहीं है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को एक लाइक कर दें। और अब देखिए ये मोबाइल का पहले जैसा सीन हो गया और यहाँ पे कोई भी लिंक अभी एक्टिव नहीं है। सो प्लीज़ दोस्तों वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर दें और चैनल पर पहली बार आएँ तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। दोस्तों आपका एक लाइक एक सब्सक्राइब हमें मोटिवेट करता है, चैनल को आगे बढ़ने में मदद करता है। So thanks for watching.